Hello guys, welcome back to my channel. आज हम यहाँ पे simple and stylish neck design करेंगे। सबसे पहले देखिए कि मैंने यहाँ पे डबल पेस्ट फोल्ड पेस्टिंग ली है। इसकी लंबाई साढ़े पाँच इंच है, चौड़ाई साढ़े पाँच इंच है और लंबाई यहाँ पे साढ़े आठ इंच है। तो यहाँ पे हम अपने नेक की विड्थ लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे थ्री पॉइंट टू इंचेस लूँगी, यानी थ्री एंड हाफ इंचेस भी ले सकते हैं, फोर इंचेस भी ले सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और लेंथ मैं सिक्स एंड हाफ इंचेस लूँगी। लेंथ भी आप बढ़ा सकते हैं और इसको छोटा भी कर सकते हैं। इसका एक बॉक्स बनाएंगे हम यहाँ पे। बॉक्स बनाने के बाद मैं एक नेक और यहाँ पे कट करूँगी। यहाँ पे मैं एक इंच चौड़ाई में एक्स्ट्रा और एक ही इंच लंबाई में एक्स्ट्रा निशान लगाऊंगी। इस निशान को भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हो। जब बाद में नेक कटिंग होगा इसकी चौड़ाई आपको तब पता लगेगी कि हमें यहाँ पे हम कैसा, कैसी शेप यहाँ पे कट करेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग आप इसको कम या ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे देखिए राउंड शेप देंगे, फिनिशिंग से अच्छी सी एक राउंड शेप देंगे और जो मेरा ऊपर वाला नेक है उसमें भी एक अच्छी सी राउंड शेप दे देंगे। राउंड शेप देने के बाद जो मेरा कॉर्नर है यहाँ पे नेक का, यहाँ पे ऐसे गोलाई देंगे। पॉइंट टू इंच का मार्जिन देखिए आगे से मैंने छोड़ दिया है और फ्रंट में हम गैप रखेंगे यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए एक इंच की गोलाई फिर हम यहाँ पे दे देंगे। और अब मैं इसको देखिए यहाँ पे कटिंग करूँगी तो यहाँ पे मेरे दो नेक कट होंगे। ये देखिए ये मेरा एक नेक कट हो गया। इस नेक को मैं यहाँ से अलग कर लूँगी। अलग करने के बाद मैं ऊपर जो मैंने राउंड शेप दी है उसको भी हम कट करेंगे। अच्छी सी एक राउंड शेप दे देंगे। तो देखिए मेरा नेक यहाँ पे कैसे बनेगा मैं आपको दिखाती हूँ। पहले राउंड ये मेरे दो पैटर्न हैं, नीचे की तरफ ही ऐसे राउंड शेप बनेगी और राउंड शेप बनाने के बाद उसके अंदर ये वाले पैटर्न यहाँ पे फिक्स होंगे। तो अब हम इनको कपड़े के ऊपर फिक्स कर लेंगे। जो मेरे दो पैटर्न हैं इसको मैं डबल फोल्ड कपड़े के ऊपर पेस्ट करूँगी और जो मेरा नीचे वाला नेक है इसको देखिए मैंने सिंगल कपड़े के ऊपर पेस्ट करके इस किनारे को फोल्ड करके कुर्ती के ऊपर अच्छे से फिक्स कर दिया है। और यहाँ पे देखिए मेरा थोड़ा कपड़ा था यहाँ पे, तो मैंने इसको ऐसे थोड़ा टेढ़ा करके रखा है और तो इसको मैंने यहाँ पे कच्ची सिलाई के साथ फिक्स कर दिया है। दूसरे पैटर्न को भी ऐसे ही फिक्स किया है मैंने। इसको बाद में बनाएंगे हम, पहले राउंड नेक को हम स्टिच कर लेते हैं।
राउंड नेक को स्टिच करने के बाद गाइस यहाँ पे हम जो अंदर की तरफ एक्स्ट्रा मार्जिन है, हाफ इंच का मार्जिन रखेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। कट करने के बाद जो हमारी यहाँ पे राउंड शेप है उसमें हम छोटे छोटे कट देंगे ताकि जो हमारा नेक है वो अंदर की तरफ फिनिशिंग के साथ फोल्ड हो जाए। फोल्ड करने के बाद मैं इसके किनारे के ऊपर एक कच्ची सिलाई लगाऊंगी और इसके ऊपर अच्छे से प्रेस कर लूँगी कि कट मैंने लगा दिए हैं। अब मैं इसको, अब देखिए मैंने इसको अच्छे से प्रेस कर लिया है। प्रेस करने के बाद जो मेरे दो पैटर्न हैं अब हम उनको बनाएंगे। यहाँ पे देखिए इसके जो हमारी फ्रंट में मैंने गोलाई दी है वहाँ पे हम स्टिच करना इसको स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल इसके किनारे के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। सिलाई कंप्लीट होने के बाद हम अंदर से जो एक्स्ट्रा मार्जिन है इसको कट करेंगे। और यहाँ पे राउंड शेप में कट देंगे छोटे छोटे। अब मैं इसको फोल्ड करूँगी। पहले कच्ची सिलाई को रिमूव करेंगे क्योंकि दोनों कपड़ों के ऊपर मैंने कच्ची सिलाई लगाई है। रिमूव रिमूव करने के बाद इसको मैं अच्छे से प्रेस कर लूँगी। दोनों पैटर्न को देखिए मैंने अच्छे से प्रेस कर लिया है। प्रेस करने के बाद देखिए मैं कपड़े को ऐसे फोल्ड करूँगी और इसके किनारे के ऊपर यहाँ पे ऐसे निशान लगाऊंगी। ये निशान गाइस मैंने इसलिए लगाया है ताकि हमें पता लगे कि हमारी पेस्टिंग यहाँ पे कहाँ तक है और हमें कहाँ पे इसको दूसरे नेक के साथ इसको कहाँ तक हमें स्टिच करना है। जहाँ पे मैंने निशान लगाए हैं अब हम वहाँ पे सिलाई लगा देंगे ताकि दोनों कपड़े जो हमारे हैं ऊपर और नीचे वाला वो फिक्स हो जाए और हमें पता भी लगे कि हमें इसको कहाँ से स्टिच करना है। तो ये जो हमारा सिलाई का मार्जिन है वो हम इसी के ऊपर हमारी सिलाई आएगी और इस सिलाई से हमें हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। देखिए ऐसे दोनों पैटर्न को मैंने यहाँ पे बना लिया है। बनाने के बाद मैं अपना नेक लूँगी जो मैंने पहले बनाया है यहाँ पे, क्योंकि मैं उसके किनारे के ऊपर यहाँ पे एक लेस लगाऊंगी। देखिए आप यहाँ पे पाइपिंग का भी यूज़ कर सकते हैं और इसको ऐसे भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लेस का यूज़ करूँगी। बिल्कुल इसके किनारे के ऊपर हमें सिलाई लगानी है अपने नेक के किनारे के ऊपर।
ऐसे करके हम अपने पूरे राउंड नेक में यहाँ पे लेस को स्टिच कर देंगे। कि फिनिशिंग के साथ हमें लेस को देखिए मैंने यहाँ पे स्टिच कर दिया है और सेंटर में मैंने एक छोटा सा निशान भी लगाया है। सेंटर में निशान इसलिए लगाया है, जब हमने ये ऊपर वाली पट्टी यहाँ पे कट की थी तो मैंने सेंटर में एक छोटा सा गैप दिया था वहाँ पे, तो यहाँ पे भी हम थोड़ा सा गैप रखेंगे ये देखिए। और बिल्कुल इसके किनारे के ऊपर जहाँ पे मैंने छोटे वाले पैटर्न के ऊपर सिलाई लगाई है, बिल्कुल उसके ऊपर हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। देखिए मैंने जूम करके दिखाया आपको, इसके किनारे के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। इसको मैं सिर्फ एक पैटर्न आपको बना के दिखाऊंगी, दूसरा पैटर्न आपको सेम ऐसे ही बनाना है। उसको मैं ओनली रख के दिखाऊंगी कि हमें यहाँ पे कैसे उसको स्टिच करना है। सिलाई मैं लगा के नहीं दिखाऊंगी, सिलाई हमें सेम ऐसे ही लगानी है जैसे मैं ये वाला पैटर्न अपना स्टिच कर रही हूँ। और गाइज़ एक चीज़ का ज़रूर ध्यान दें, नीचे देखते रहना है हमें कि जो छोटे वाले पैटर्न के ऊपर सिलाई लगाई थी, सिलाई बिल्कुल उसी के ऊपर आनी चाहिए, तभी हमारा नेक फिनिशिंग के साथ बनेगा। और मैं दूसरा पैटर्न आपको रख के दिखा देती हूँ। देखिए हम सेंटर से थोड़ा सा गैप रखेंगे और देखिए सिलाई बिल्कुल ऐसे किनारे के ऊपर हमें यहाँ पे लगानी है। तो फिनिशिंग के साथ इस पैटर्न को हम स्टिच करेंगे। पैटर्न देखिए मैंने यहाँ पे स्टिच कर लिया है। स्टिच करने के बाद मैं यहाँ पे दो बटन्स का यूज़ करूँगी। आप इसको नॉर्मल ऐसे भी रख सकते हैं। और उसके बाद गाइस बताएं कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। And thanks for watching.